Hello friends, welcome to crazy GK trick. दोस्तों, आज के वीडियो लेक्चर में हम करंट से रिलेटेड एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक को डिस्कस करेंगे। टॉपिक का नाम है प्रमुख नियुक्तियां या फिर प्रमुख appointment. तो January से लेकर के October तक की जितनी भी महत्वपूर्ण नियुक्तियां हुई हैं, appointments हुई हैं, इनको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। किसी भी एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक होता है करंट के अंतर्गत, और डेफिनेटली एक ना एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में यहाँ से देखने को मिलता है। तो वीडियो लेक्चर को अंत तक देखिए। 80 प्लस क्वेश्चन आज के वीडियो लेक्चर में हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। यदि आपको इस टॉपिक की पीडीएफ चाहिए है तो आप हमारी Crazy Gktrick के एप्लीकेशन से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए सीधे हम टॉपिक को स्टार्ट करते हैं और पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का मुख्य सूचना आयुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा हीरालाल समारिया को हाल ही में मुख्य सूचना आयुक्त नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। ठीक है, तो जो हीरालाल समारिया है, इन्होंने यशवर्धन कुमार सिन्हा का स्थान लिया है। ठीक है, इसके अलावा राजस्थान से इनका संबंध है, आपको याद रखना है। इसके अलावा द्रौपदी मुर्मू जो राष्ट्रपति हैं, प्रेसिडेंट हैं, इन्होंने ही इन्हें शपथ दिलाई, आपको याद रखना है। ठीक है, देखिए जो मुख्य सूचना आयुक्त होते हैं, इनकी जो नियुक्ति होती है राष्ट्रपति द्वारा गठित एक समिति की सिफारिश के आधार पर होती है, जिसमें प्रधानमंत्री, लोकसभा के विपक्ष के नेता, प्रधानमंत्री द्वारा ना-, नामित कैबिनेट मंत्री होते हैं। जो मुख्य सूचना आयुक्त होते हैं, इनका जो कार्यकाल है 3 वर्ष या फिर 65 वर्ष का होता है, जो भी पहले हो जाए। और यदि हम बात करें पहले मुख्य सूचना आयुक्त कौन थे, तो वजाहत हबीबुल्लाह जो थे ये पहले मुख्य सूचना आयुक्त थे। ये कुछ अन्य डिटेल भी याद रखिए, महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा अरिंदम बागची को संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि के रूप में नियुक्त किया गया है। देखिए, विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता हैं अरिंदम बागची, इनको जिन्हें, इनको जेनेवा में संयुक्त राष्ट्र और अन्य अंतर्राष्ट्रीय संगठनों में भारत का स्थायी प्रतिनिधि नियुक्त किया गया है। आप जानते होंगे यूनाइटेड नेशन है ना, यूनाइटेड नेशन के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ कि 1945 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद इसकी स्थापना हुई थी। इसका जो हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क यूएसए में है। वर्तमान में 193 इसमें सदस्य देश हैं और महासचिव कौन है, तो एंटोनियो गुतरस इसके महासचिव हैं। संयुक्त राष्ट्र के टोटल अंग कितने हैं, तो 6 टोटल अंग हैं, जिसमें महासभा, सुरक्षा परिषद, संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद, संयुक्त राष्ट्र न्याय परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय और संयुक्त राष्ट्र सचिवालय, ये सब इसके अंग हैं, आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 का ग्लोबल एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। हाल ही में आप, आप जानते ही होंगे आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप चल रहा है। जो सचिन तेंदुलकर हैं इनको ग्लोबल एम्बेसडर बनाया गया है आईसीसी वर्ल्ड कप का, आपको याद रखना है। और भारत का जो ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है क्रिकेट वर्ल्ड कप का, तो वो शाहरुख खान को बनाया गया है, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, ग्लोबल एम्बेसडर सचिन तेंदुलकर और भारत में जो क्रिकेट वर्ल्ड कप का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है वो शाहरुख खान को बनाया गया है। साथ ही साथ एक और पॉइंट याद रख लीजिए सचिन तेंदुलकर से रिलेटेड, भारतीय निर्वाचन आयोग ने क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर को निर्वाचन आयोग के मतदाता जागरूकता और शिक्षा कार्यक्रम के लिए भी नेशनल आई आइकॉन बनाया है, ठीक है। आपको याद रखना है नेशनल आइकॉन बनाने का उद्देश्य क्या है, तो चुनाव में युवाओं की भागीदारी को बढ़ाना इसका उद्देश्य है, आपको याद रखना है, ठीक है, नेशनल इलेक्शन कमीशन के द्वारा। इसके अलावा हाल ही में महेंद्र सिंह धोनी को भी एसबीआई का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, ये भी बात आपको याद रखना है। इसके अलावा एक क्वेश्चन मैं करंट से रिलेटेड ही आपसे पूछ रहा हूँ कि हाल ही में जो सचिन तेंदुलकर हैं इनकी स्टैच्यू का अनावरण किस क्रिकेट स्टेडियम में किया गया है, इसका आप मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। अगले क्वेश्चन को डिस्कस करने से पहले थोड़ा सा मैं आपको अपडेट देना चाहूँगा। यदि आप हमारे साथ जुड़ करके किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारी रूट एप्लीकेशन और Crazy Gktrick की एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको डिफरेंट कोर्सेज मिल जाते हैं, इन कोर्सेज को आप अवेल कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर आपको इंडिविजुअल सब्जेक्ट की भी फैसिलिटी मिलती है और आपको डिफरेंट फाउंडेशन बैच भी यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। यदि आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं तो हमारी रूट एप्लीकेशन और Crazy Gktrick की एप्लीकेशन पर डिफरेंट कोर्सेज आपको ज्योग्राफी के मिल जाते हैं, तो आप मेरे कोर्सेज अवेल कर सकते हैं। जीएस फाउंडेशन पढ़ना चाहते हैं तो आरंभ बैच है हमारा, आपको जीएस फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग करना है तो आप ये वाला बैच अवेल कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए डीएससीजीटी कूपन कोड को अप्लाई करना ना भूलें। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में रघुवर दास को किस राज्य का राज्यपाल नियुक्त किया गया है? तो उड़ीसा राज्य के राज्यपाल के रूप में रघुवर दास को नियुक्त किया गया है, ठीक है। यदि उड़ीसा के सीएम की बात करें तो नवीन पटनायक यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, आप जानते ही होंगे, ठीक है। इसके अलावा जो रघुवर दास हैं इन्होंने किसका स्थान लिया है? तो गणेशी लाल के स्थान पर इनको राज्यपाल बनाया गया है, आपको याद रखना है, ठीक है। और एक और चेंज हुआ है, सत्यदेव नारायण आर्य जो हैं इनके स्थान पर भाजपा नेता इंद्रसेना रेड्डी नल्लू को त्रिपुरा का राज्यपाल बनाया गया है। तो ये दोनों पॉइंट याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है। चलिए अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत के कैबिनेट सचिव कौन हैं? तो जो राजीव गौबा हैं ये भारत में वर्तमान में कैबिनेट सचिव हैं, आपको याद रखना है। देखिए केंद्र सरकार के द्वारा जो राजीव गौबा हैं इनका लगभग एक साल का कार्यकाल बढ़ा दिया गया है। अब यह अगस्त 2024 तक अपने पद पर बने रहेंगे, आपको याद रखना है। जो भारत के कैबिनेट सचिव होते हैं ये भारत के सर्वोच्च कार्यकारी अधिकारी और वरिष्ठ सरकारी अधिकारी होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड सीबीआईसी का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो संजय कुमार अग्रवाल को अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है, ठीक है। तो जो संजय कुमार हैं इन्होंने विवेक जौहरी का स्थान लिया है, आपको याद रखना है। इसके अलावा जो केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड है, यह वित्त मंत्रालय भारत सरकार के राजस्व विभाग का एक हिस्सा है, तो ये बात भी आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में कंबोडिया का नया प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया गया है? तो हुन मानेट को हाल ही में कंबोडिया, जो कि एक दक्षिण पूर्वी एशिया का देश है, तो यहाँ के प्राइम मिनिस्टर के रूप में नियुक्त किया गया है। आप, आप इमेज में भी इनको देख सकते हैं। कंबोडिया की यदि हम बात करें तो दक्षिण पूर्वी एशियाई का एक देश है, आपको याद रखना है। अभी हाल ही में जो कुछ अन्य प्रधानमंत्रियों की नियुक्ति हुई है, है ना, अलग-अलग देशों के, तो उनको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि थाईलैंड के जो नए प्रधानमंत्री हैं ये श्रेथा थाविसिन को बनाया गया है।
वानुअतु देश का जो प्रधानमंत्री प्राइम मिनिस्टर है, है सातो किलमैन को बनाया गया है। स्लोवाकिया का जो प्राइम मिनिस्टर है, है रॉबर्ट फिको को बनाया गया है और न्यूजीलैंड के जो प्रधानमंत्री हैं यह क्रिस्टोफर लक्सन को बनाया गया है। तो ये जितने भी देश के प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं, अभी अगले क्वेश्चन में हम यहाँ पर आगे चल के राष्ट्रपतियों को भी डिस्कस करेंगे, तो ये सभी आप याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारतीय जीवन बीमा निगम का प्रबंध प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो आर दोराई स्वामी को भारतीय जीवन बीमा निगम का प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। एलआईसी की बात करें तो आप जानते होंगे ये भारत की सबसे बड़ी बीमा कंपनी है, है ना, सार्वजनिक क्षेत्र की। इसकी स्थापना 1 सितंबर 1956 को हुई थी। मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। उसके अध्यक्ष कौन है? तो श्री सिद्धार्थ मोहंती इसके अध्यक्ष हैं, आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, विश्व एथलेटिक्स का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? ठीक है, विश्व एथलेटिक्स के बारे में आप जानते होंगे, एथलेटिक्स के खेल के लिए अंतर्राष्ट्रीय एक निकाय है, 1912 में इसकी स्थापना हुई थी। ठीक है, तो इसका अध्यक्ष के रूप में सेबेस्टियन कोए को अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। देखिए बूडापेस्ट में आयोजित चौवनवीं जो विश्व एथलेटिक्स कांग्रेस थी, इसमें एक बार पुनः इनको अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। इनको इस पद पर 2015 में अध्यक्ष के रूप में चुना गया था, आपको याद रखना है। ठीक है, ठीक है, यदि हम बात करें वर्ल्ड एथलेटिक्स की, तो एथलेटिक्स के खेल के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय निकाय है। 18 जुलाई 1912 को इसकी स्थापना हुई थी और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो मोनाको में इसका हेडक्वार्टर है, आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण जिसको एनजीटी के बोलते हैं, इसका नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो न्यायमूर्ति प्रकाश श्रीवास्तव को एनजीटी का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। देखिए कलकत्ता उच्च न्यायालय के पूर्व मुख्य न्यायाधीश हैं, इनको अध्यक्ष के रूप में चुना गया है, आपको याद रखना है। एन एनजीटी की यदि हम बात करें तो यह एक वैज्ञानिक निकाय है जो कि पर्यावरण संरक्षण और अन्य प्राकृतिक संसाधनों के संबंध में शीघ्र निपटान का कार्य करता है। इसकी स्थापना 8 अक्टूबर 2010 को हुई थी। राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम 2010 के तहत इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और चार इसके क्षेत्रीय कार्यालय भी हैं जो क्रमशः भोपाल, पुणे, कोलकाता और चेन्नई में है, आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन का चेयरमैन और प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है? तो परमिंदर चोपड़ा को पीएफसी का चेयरमैन या फिर प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। यह पीएफसी की पहली पूर्णकालिक महिला चेयरमैन और प्रबंध निदेशक हैं, आपको याद रखना है, महत्वपूर्ण है। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जिम्बाब्वे का राष्ट्रपति किसे नियुक्त किया गया है? तो जिम्बाब्वे के राष्ट्रपति के रूप में इमरसन मंगागवा को नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। इसके अलावा कुछ अन्य देश भी हैं जिनके राष्ट्रपति प्रेसिडेंट के रूप में चुने गए हैं, जैसे कि सिंगापुर के राष्ट्रपति थर्मन सनमुगरत्नम को चुना गया है, मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू को चुना गया है, इक्वाडोर के राष्ट्रपति डैनियल नोबोआ को चुना गया है। ठीक है, तो ये कुछ अन्य राष्ट्रपति प्रेसिडेंट हैं, आपको याद रखना है। ठीक है, और जो इक्वाडोर के राष्ट्रपति हैं देश के सबसे युवा राष्ट्रपति हैं, तो ये भी थोड़ा सा महत्वपूर्ण है, आपको याद रखना है।
चलिए अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष पद पर नियुक्त होने वाली पहली महिला कौन है? तो ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा जया वर्मा सिन्हा। जया वर्मा सिन्हा जो है यह भारतीय रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष पद पर नियुक्त होने वाली पहली महिला है, तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखना है। इसके अलावा इन्होंने अनिल कुमार लोहाटी का स्थान लिया है, तो ये बात भी आपको याद रखनी है। चलिए अगला क्वेश्चन है, film and television institute of India, जिसको एफ टी I I बोलते हैं, के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आर माधवन को एफ टी I I के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। बॉलीवुड एक्टर हैं आर माधवन, आपको याद रखना है, और इन्होंने शेखर कपूर का स्थान लिया है, तो ये बात भी आपको थोड़ा सा दिमाग में रखना है। एफ टी I I की यदि हम बात करें तो इसकी स्थापना 1960 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर पुणे में है और भारत सरकार के सूचना और प्रसारण मंत्रालय के अंतर्गत एक स्वशासी निकाय है, संस्था है, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में नैस्कॉम, इसको हम national association of software and service companies बोलते हैं, इसका चेयरपर्सन किसे नियुक्त किया गया है? तो राजेश नाम्बियार को नैस्कॉम के चेयरपर्सन के रूप में चुना गया है, आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, मास्टर कार्ड इंडिया का चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो मास्टर कार्ड एक फाइनेंशियल सर्विस देने वाली कंपनी है, आप जानते ही होंगे, जो कि डेबिट कार्ड, क्रेडिट क्रेडिट कार्ड जारी करते हैं। पहले आपने इसके क्रेडिट कार्ड वगैरह यूज़ भी किए होंगे। तो रजनीश कुमार को मास्टर कार्ड इंडिया का चेयरमैन नियुक्त किया गया है। इसके अलावा जो रजनीश कुमार हैं ये 2017 से लेकर के अक्टूबर 2022 तक स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के चेयरमैन भी रह चुके हैं। इसके अलावा एक और डिटेल याद रखिएगा, मास्टर कार्ड के जो पूर्व सीईओ हैं अजय बग्गा, इनको वर्तमान में विश्व बैंक के अध्यक्ष के रूप में भी नियुक्त किया गया है। मास्टर कार्ड की यदि हम बात करें तो एक अमेरिकन, एक अमेरिकी कंपनी है, ठीक है, जो कि वित्त संबंधी कार्य करती है। 1966 में इसकी स्थापना हुई थी। न्यूयॉर्क यूएसए में इसका हेडक्वार्टर है और माइकल मिवेक इसके अध्यक्ष हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रवर्तन निदेशालय, जिसको हम ईडी बोलते हैं, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट, तो इसका कार्यकारी निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा राहुल नवीन को इसके अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है, ठीक है। तो राहुल नवीन जो है ये एक आर एस, I R S अधिकारी हैं, आपको याद रखना है, जिनको ईडी का कार्यवाहक निदेशक नियुक्त किया गया है। इन्होंने संजय कुमार मिश्रा का स्थान लिया है। ईडी की यदि हम बात करें तो वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग, विभाग के अधीन है, इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है, ठीक है। और इसके कुछ क्षेत्रीय कार्यालय भी हैं जैसे कि मुंबई, चेन्नई, चंडीगढ़ और कोलकाता। तो ये कुछ अन्य डिटेल भी आपको याद रखनी है, महत्वपूर्ण है। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सलाहकार नियुक्त किया गया है? तो हमारे प्रधानमंत्री के सलाहकार के रूप में अमित खरे जी को नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है, ठीक है। देखिए अमित खरे हैं तो हैं ही, साथ ही साथ तरुण कपूर भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अन्य सलाहकार हैं, आपको याद रखना है। और वर्तमान में डॉक्टर पी के मिश्रा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सचिव भी हैं, तो आपको ये बात भी याद रखनी है। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र, जिसको हम बार्क बोलते हैं, इसके निदेशक किसे बनाया गया है? तो विवेक भसीन को बार्क का निदेशक बनाया गया है, आपको याद रखना है। वरिष्ठ परमाणु वैज्ञानिक हैं विवेक भसीन, इनको भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र बार्क का निदेशक बनाया गया है। विवेक भसीन को अजीत कुमार मोहंती के स्थान पर नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है, क्योंकि मई 2023 में अजीत कुमार मोहंती को परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र बार्क की यदि हम बात करें तो भारत सरकार के परमाणु ऊर्जा विभाग के अंतर्गत नाभिकीय विज्ञान और अभियांत्रिकी से संबंधित एक नाभिकीय अनुसंधान केंद्र है। 1954 में इसकी स्थापना हुई थी, मुंबई महाराष्ट्र में इसका हेडक्वार्टर है। भारत में परमाणु कार्यक्रम के जनक की हम बात करें तो, तो होमी जहांगीर भाभा जो है ये इसके जनक कहे जाते हैं, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया का चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है, जिसको हम पीटीआई भी बोलते हैं? तो के एन शांत कुमार को पीटीआई के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। इसके अलावा इन्होंने अवीक कुमार सरकार का स्थान लिया। प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया की यदि हम बात करें तो भारत की एक प्रमुख समाचार एजेंसी है और 1947 में पंजीकृत हुई थी और 1949 से इसने अपना कार्य करना स्टार्ट किया था, तो ये बात भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, सीमा सुरक्षा संगठन बीआरओ का नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा लेफ्टिनेंट जनरल रघु श्रीनिवास को बीआरओ का महानिदेशक नियुक्त किया गया है। यह 28वें महानिदेशक बने हैं, आपको याद रखना है, और इन्होंने लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी का स्थान लिया है, आपको याद रखना है। यदि हम बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन बीआरओ की बात करें तो भारत में सीमा क्षेत्रों में सड़कों के निर्माण और रखरखाव का ये कार्य करता है ना, बॉर्डर के पास की सड़कें जो होती हैं उनका रखरखाव ये करता है, मेंटेनेंस ये करता है। यह भारत सरकार के रक्षा मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। 1960 में इसका स्थापना हुई थी और न्यू दिल्ली, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे बिम्स्टेक का महासचिव नियुक्त किया गया है? तो इंद्रमणि पांडे को बिम्स्टेक के महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation इसका फुल फॉर्म है, ये भी आप याद रखना, यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। इसके अलावा इनको तेंजिन लैकफेल के स्थान पर नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है, ठीक है। बिम्स्टेक की बात करें तो 1997 में इसकी स्थापना हुई थी, ढाका बांग्लादेश में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। और बंगाल की खाड़ी का जो तटवर्ती क्षेत्र है इसके समीप में जो देश स्थित है इनका एक अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक सहयोगी संगठन है। इसमें टोटल 7 देश आते हैं बंगाल की खाड़ी के आसपास वाले, जैसे कि भारत, श्रीलंका, बांग्लादेश, म्यांमार, थाईलैंड, नेपाल और भूटान। तो ये अन्य डिटेल भी आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जेंस स्टोल्टेनबर्ग को किस संगठन का पुनः महासचिव नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा नाटो।
नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, इसके बारे में कई बार हमने पहले भी डिस्कस किया है इस संगठन के बारे में, तो आपको इसका फुल फॉर्म भी याद रखना है। यह एक सैन्य संगठन है, आप जानते ही होंगे। तो जो जेंस स्टोल्टेनबर्ग हैं, ठीक है, तो इनको हाल ही में नाटो के सहयोगियों द्वारा, नाटो और इसके जो सदस्य देश हैं या फिर इनके जो सहयोगी देश हैं, इनके द्वारा इनका कार्यकाल एक वर्ष तक बढ़ाने की सहमति प्रदान की है। इसके अलावा जो जेंस स्टोल्टेनबर्ग हैं, ये नॉर्वे के पूर्व प्रधानमंत्री हैं, जो कि 2014 में नाटो के प्रमुख बने थे। तो ये कुछ अन्य डिटेल आपको याद रखना है। नाटो के बारे में यदि हम बात करेंगे तो यह एक सैन्य संगठन है। 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास या फिर 1949 इसकी स्थापना हुई थी या फिर इसका गठन हुआ था। इसका हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। 31 इसके सदस्य हैं और हाल ही में लेटेस्ट जो इसका सदस्य बना है वो फिनलैंड बना है, जो कि इकतीसवां इसका सदस्य बना है। तो ये कुछ अन्य डिटेल भी आपको याद रखनी है, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने कोल इंडिया के नए चेयरमैन का पदभार ग्रहण किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा पीएम प्रसाद। पीएम प्रसाद ने कोल इंडिया के नए चेयरमैन का पदभार ग्रहण किया है। ठीक है, तो जो पीएम प्रसाद है, इन्होंने प्रमोद अग्रवाल का स्थान लिया है, आपको याद रखना है। और कोल इंडिया के उनतीसवें नंबर के ये चेयरमैन बने हैं। कोल इंडिया की यदि हम बात करें तो भारत की एक सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी है, है ना, आपको आप जानते ही होंगे, जो कि कोल कोयला मंत्रालय या फिर जो कोल मिनिस्ट्री है इसके अंतर्गत या फिर भारत सरकार के भारत सरकार के अधीन कार्य करती है। इसकी स्थापना नवंबर 1975 को ही थी और इसका जो हेडक्वार्टर या फिर मुख्यालय है ये कहाँ पर है, तो पश्चिम बंगाल कोलकाता में। ये कुछ अन्य डिटेल भी आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में उज्बेकिस्तान के राष्ट्रपति कौन चुने गए हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा शौकत मिर्जियोयेव उज्बेकिस्तान के प्रेसिडेंट या फिर राष्ट्रपति चुने गए हैं, आपको याद रखना है। ठीक है, उज्बेकिस्तान की यदि हम बात करें तो मध्य एशिया या फिर सेंट्रल एशिया का एक लैंडलॉक्ड देश है या फिर स्थलरुद्ध देश है। लैंडलॉक्ड कंट्री क्या होती है? ऐसा देश जो कि चारों ओर से स्थल भाग से घिरा हुआ होता है, या फिर ऐसा भी बोल सकते हैं कि ऐसा देश जिसकी सीमा किसी सागर या फिर महासागर से नहीं लगती है, इसको हम क्या बोलते हैं, लैंडलॉक्ड कंट्री बोलते हैं। इसकी कैपिटल क्या है, तो ताशकंद यहाँ की कैपिटल है, आपको याद रखना है। इसके अलावा आप जानते होंगे ताशकंद से आपको याद आना चाहिए कि जो लाल बहादुर शास्त्री हमारे भारत के प्रधानमंत्री थे, तो इनकी जो डेथ हुई थी तो इनकी डेथ ताशकंद में ही हुई थी, जो कि उज्बेकिस्तान की कैपिटल है। उन्नीस सौ छियासठ, ग्यारह January उन्नीस सौ छियासठ को ताशकंद उज्बेकिस्तान में लाल बहादुर शास्त्री की मिस्टीरियस डेथ हो गई थी, तो आप जानते ही होंगे, है ना, ये सारा वाकया। तो ये कुछ अन्य डिटेल भी आपको याद रखना है, क्योंकि यहाँ से कई बार एग्जाम में क्वेश्चन बन जाता है कि ऐसे कौन से प्रधानमंत्री हैं जिनकी मृत्यु भारत से बाहर हुई है, तो आपको याद रखना है लाल बहादुर शास्त्री। हाल ही में भारतीय क्रिकेट टीम के नए चीफ सिलेक्टर कौन चुने गए हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा अजीत आगरकर, जो कि भारतीय टीम के पूर्व क्रिकेटर हैं। इनको हाल ही में भारतीय क्रिकेट टीम का नया चीफ सिलेक्टर चुना गया है, आपको याद रखना है। इसके अलावा इन्होंने किसका स्थान लिया है, तो चेतन शर्मा। इससे पहले चीफ सिलेक्टर कौन थे, तो चेतन शर्मा थे, और वर्तमान में अजीत अगरकर को भारतीय क्रिकेट टीम का चीफ सिलेक्टर बनाया गया है, आपको याद रखना है। बीसीसीआई की यदि हम बात करें तो इसकी स्थापना या फिर इसकी फाउंडेशन 1928 में हुई थी। वानखेड़े स्टेडियम महाराष्ट्र में इसका हेडक्वार्टर है।
और हाल ही में इसके चेयरमैन बने हैं रोजर बिन्नी। तो ये भी क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, हाल ही में चेयरमैन बने हैं रोजर बिन्नी बीसीसीआई के, तो ये बात भी आपको याद रखनी है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में आरपीएफ का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा मनोज यादव को हाल ही में आरपीएफ का महानिदेशक नियुक्त किया गया है। ठीक है, तो केंद्र सरकार ने आईपीएस अधिकारी मनोज सिन्हा को आरपीएफ या फिर रेलवे सुरक्षा बल जिसको हम बोलते हैं, इसका महानिदेशक नियुक्त किया है। इसके अलावा इन्होंने संजय चद्दर का स्थान लिया है, याद रखना है, जो कि 31 जुलाई को ही सेवानिवृत्त हुए थे। इसके अलावा 1988 बैच के आईपीएस अधिकारी हैं मनोज यादव, आपको याद रखना है, और हरियाणा के पूर्व महानिदेशक भी ये रह चुके हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में न्यायमूर्ति अमरेश्वर प्रताप शाही, एपी शाही भी जिसको हम, जिनको हम बोलते हैं, तो ये किस आयोग के नए अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग के ये अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं, आपको याद रखना है। ठीक है, तो बी आंसर इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, तो जो जस्टिस शाही हैं ये चार वर्षों के लिए इस पद पर नियुक्त हुए हैं, आपको याद रखना है। इसके अलावा भारत का जो राष्ट्रीय उपभोक्ता निवारण आयोग है यह भारत का एक अर्ध न्यायिक आयोग है, आपको याद रखना है, और इसकी स्थापना जो है ये 1988 में हुई थी। इसकी स्थापना 1988 में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 के आधार पर हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। तो ये कुछ अन्य डिटेल भी आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारतीय तटरक्षक बल इंडियन कोस्ट गार्ड के महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा राकेश पॉल को। तो राकेश पाल को भारतीय तटरक्षा बल या फिर इंडियन कोस्ट गार्ड का महानिदेशक नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। ये 25वें महानिदेशक बने हैं, आपको याद रखना है। भारतीय तटरक्षक बल की यदि हम बात करें तो इसकी स्थापना 1 फरवरी 1977 को हुई थी और हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। यदि हम बात करें भारतीय तटरक्षक बल या फिर इंडियन कोस्ट गार्ड की या फिर इंडियन कोस्ट गार्ड की, तो इसका कार्य क्या है? यह एक नौसेना के समान ही अर्धसैन्य संगठन है, आपको याद रखना है। परंतु इसका जो मुख्य कर्तव्य है वो क्या है? तो आतंकवाद और अपराध से एक देश के समुद्री क्षेत्रों की रक्षा करना। ठीक है, जो हमारा देश है तो जो भी इसके समुद्री क्षेत्र हैं, कोस्टल रीजन है, ठीक है, तो उनकी रक्षा करना ताकि कोई घुसपैठ ना कर ले, है ना, तो इस सभी से रक्षा करना इसका काम है। इसके अलावा यदि मान लीजिए कोई शिप या फिर कोई पोत, नौकायान यदि खतरे में है तो उसको बचाने का कार्य भी कोस्ट गार्ड करता है, आपको याद रखना है, या फिर भारतीय तटरक्षक बल करता है, आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। सीमा सशस्त्र बल की दूसरी महिला महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा रश्मि शुक्ला। ये आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी हैं रश्मि शुक्ला, जिनको हाल ही में सीमा सशस्त्र बल की दूसरी महिला महानिदेशक बनाया गया है। उन 1988 बैच की आईपीएस अधिकारी हैं। इसके अलावा इसके पहले ये महाराष्ट्र खुफिया विभाग के भी पूर्व प्रमुख रह चुकी हैं।
ठीक है, और इनके सरा और इनके सराहनीय कार्य और सेवा के लिए इनको प्रेसिडेंट पुलिस मेडल से भी सम्मानित किया जा चुका है। अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं, प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद की सदस्य के रूप में किस महिला को नियुक्त किया गया है? ठीक है, तो अर्थशास्त्र के प्रोफेसर और शोधकर्ता हैं शमिका रवि, तो इनको ही प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार परिषद का सदस्य नियुक्त किया गया है। तो काफ़ी महत्वपूर्ण है, आपको याद रखना है। ठीक है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। निम्न में से किसे विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? इसका आंसर हो जाएगा ए, अब्दुल्ला अल मंदोस को विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अध्यक्ष या फिर प्रेसिडेंट के रूप में नियुक्त किया गया है। काफ़ी महत्वपूर्ण है, आपको याद रखना है। देखिए यूएई से इनका संबंध है और यहाँ के ये मौसम वैज्ञानिक हैं, आपको याद रखना है, या फिर मौसम वैज्ञानिक है। 2023 से 27 तक ये चार साल तक कार्यरत रहेंगे इस पद पर, आपको याद रखना है। ठीक है, और ऐसा पहली बार हुआ है कि एशिया के एक अरब मौसम वैज्ञानिक को डब्ल्यू एम ओ के अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है। थोड़ा सा हम डब्ल्यू एम ओ के बारे में डिटेल में भी डिस्कस कर लेते हैं। तो इसकी स्थापना तेईस मार्च उन्नीस सौ पचास को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है और इसमें सदस्य देश कितने हैं? तो वन नाइन्टी टू इसमें सदस्य देश हैं, ये भी बात आपको याद रखनी है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय रक्षा एजेंसी रॉ जिसको हम बोलते हैं, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, ठीक है, इसका फुल फॉर्म भी आपको याद रखना है, कि प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है या फिर किसे अपॉइंट किया गया है। तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, डेफिनेटली किसी न किसी एग्जाम में आपको यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो इसका आंसर हो जाएगा रवि सिन्हा, ए आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। रवि सिन्हा को रॉ के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है। ये वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी हैं, आपको याद रखना है। और इन्होंने किसका स्थान लिया है? तो जो सिन्हा है इन्होंने सामंत कुमार गोयल का स्थान ले लिया है, आपको याद रखना है। इससे पहले रॉ के प्रमुख कौन थे? तो सामंत कुमार गोयल इसके प्रमुख थे, आपको याद रखना है। रॉ की हम बात करें तो भारत की एक खुफिया एजेंसी है, आपको याद रखना है। इसका गठन 1968 में हुआ था और इसका कार्यालय कहाँ है? तो नई दिल्ली या फिर न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है या फिर कार्यालय है, आपको याद रखना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने हैं? ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? B R Subrahmanyam, D answer सही हो जाएगा। बी आर सुब्रमण्यम को नीति आयोग के सीईओ के रूप में बनाया गया है। ठीक है, थोड़ा सा हम नीति आयोग के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। आपको पता ही होगा 15 मार्च 1950 को योजना आयोग का गठन किया गया था, है ना। इससे पहले योजना आयोग था, फिर जब बीजेपी की गवर्नमेंट आई, ठीक है, तो इसने योजना आयोग की जगह नीति आयोग का गठन किया। कब किया? 1 जनवरी 2015 को। ये बात आपको याद रखनी है। ठीक है, इससे पहले योजना आयोग था, वर्तमान में नीति आयोग है। और नीति आयोग के पहले सीईओ कौन थे? तो अमिताभ कांत थे। ये भी बात आपको याद रखना है, यहाँ से भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके अलावा जो नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं वो कौन होते हैं? तो प्रधानमंत्री या फिर प्राइम मिनिस्टर नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। यूट्यूब के नए सीईओ कौन बने हैं? Who has become the new CEO of YouTube? तो यूट्यूब आपको पता ही होगा, आप डेली यूज करते ही हैं इसको, ठीक है, जिस पर आप मुझे सुन रहे हैं इस वक्त, उस प्लेटफॉर्म का नाम क्या है? यूट्यूब है। तो वर्तमान में भारतीय मूल के नील मोहन को, डी आंसर सही हो जाएगा, नील मोहन को यूट्यूब के नए सीईओ के रूप में चुना गया है, आपको याद रखना है। ठीक है, यूट्यूब की यदि हम बात करें तो ये गूगल की एक कंपनी है ना, इसकी स्थापना 14 फरवरी 2005 को हुई थी। कुछ अन्य महत्वपूर्ण जो कंपनियां हैं जिनका यूएसए से संबंध है, तो जैसे कि गूगल हो गई, ठीक है, तो गूगल के सीईओ कौन है? तो सुंदर पिचई यहाँ के सीईओ हैं। जो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी है इसके सीईओ कौन है? तो सत्या नडेला यहाँ के सीईओ हैं। तो ये कुछ अन्य डिटेल भी आपको याद रखना है, महत्वपूर्ण है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। बीसीसीआई के नए चेयरमैन कौन नियुक्त हुए हैं? Who among the following is appoints as the new chairman of the BCCI? तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, यहाँ से अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलता है। तो इसका आंसर हो जाएगा रोजर बिन्नी जो हैं ये बीसीसीआई के नए चेयरमैन नियुक्त हुए हैं। इससे पहले भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान सौरव गांगुली इस पद पर थे, आपको याद रखना है ना। बीसीसीआई की थोड़ा हम बात कर लेते हैं तो हमारे इंडिया का जो क्रिकेट है उसको नियंत्रित कौन करता है? तो बीसीसीआई ही करता है। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड इसका फुल फॉर्म है, आपको याद रखना है। इसकी स्थापना दिसंबर 1928 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर मुंबई वानखेड़े स्टेडियम में है, तो ये बात आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो इसका आंसर हो जाएगा तो पीटी उषा जो है ये हाल ही में ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। चूंकि पहली महिला अध्यक्ष बनी है तो काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है, आपको याद रखना है। भारतीय ओलंपिक संघ की बात करें जिसको हम आईओए भी बोलते हैं, इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन, इसकी स्थापना 1927 में हुई थी और हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है, आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, देश के दूसरे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन नियुक्त किए गए हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा अनिल चौहान, ठीक है। अनिल चौहान जो है ये तीनों सेनाओं के प्रमुख, जिसके लिए शब्द यूज किया जाता है चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ या फिर सीडीएस, ठीक है, ये नियुक्त किए हैं, आपको याद रखना है। सरकार ने 2019 में सीडीएस का पद सृजित किया था, आपको याद रखना। और पहले सीडीएस कौन थे? तो जनरल विपिन रावत, जिनकी 2021 में हेलीकॉप्टर दुर्घटना में डेथ हो गई थी, तो ये भारत के पहले सीडीएस थे, आपको याद रखना है, ठीक है। और अभी हाल ही में कौन बने? तो अनिल चौहान सीडीएस बने हैं, आपको याद रखना है, ठीक है। जो सीडीएस होते हैं ये तीनों सेनाओं के सभी मामलों में रक्षा मंत्री का प्रधान सैन्य सलाहकार होता है, तो आपको याद रखना है, काफी महत्वपूर्ण है, अनिल चौहान बने हैं। अगला क्वेश्चन है, 2022 में समीर बी कामत किस संस्था के अध्यक्ष पद पर नियुक्त हुए हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा DRDO, defence research and development organisation, जो भारत का एक रक्षा से संबंधित संस्थान है, तो इसके अध्यक्ष पद पर नियुक्त हुए हैं समीर वी कामत, आप इनको इमेज में देख सकते हैं, ठीक है। इसका गठन कब हुआ था? तो 1958 में इसका गठन हुआ था और मुख्यालय हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली या फिर नई दिल्ली में। यदि हम डीआरडीओ की बात करें तो भारत की रक्षा से जुड़े अनुसंधान जो भी कार्य होते हैं तो इसकी एक अग्रणी संस्था है, आपको याद रखना है। और ये जो पर्टिकुलर संगठन या फिर संस्था है जिसको हम डीआरडीओ बोल रहे हैं, तो ये भारतीय रक्षा मंत्रालय की एक इकाई के रूप में कार्य करता है, मतलब भारतीय रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत ये कार्य करता है, आपको याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, नीति आयोग का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा सुमन बेरी को नीति आयोग का नया उपाध्यक्ष। अभी हमने सीईओ देखा था, अब हम उपाध्यक्ष को बात कर रहे हैं, तो कौन बने हैं उपाध्यक्ष? सुमन बेरी नए उपाध्यक्ष बने हैं नीति आयोग के। अभी मैंने नीति आयोग के बारे में आपको डिटेल में डिस्कस कराया था, ठीक है। ठीक है, इन्होंने किसकी जगह ली है? तो राजीव कुमार के इस्तीफे के बाद इन्होंने राजीव कुमार की जगह ली है, तो ये बात भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, माधवी पुरी बुच फरवरी 2022 में किस भारतीय संस्था की पहली महिला अध्यक्ष बनी है? ठीक है, तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है क्योंकि पहली महिला अध्यक्ष बनी है तो इसलिए और महत्वपूर्ण हो जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा C SEBI, security exchange board of India. इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 12 अप्रैल 1988 को इसकी स्थापना हुई थी। काफ़ी महत्वपूर्ण, तो याद रखना है। पहली महिला अध्यक्ष बनी है माधवी पुरी बुच, तो याद रखना काफ़ी महत्वपूर्ण है। ठीक है, देखिए सेबी की बात करें तो भारत के जो बाजार हैं B S C, N S C, आप देखते होंगे शेयर मार्केट है ना, तो इसको नियंत्रित करने वाली एक संस्था है सेबी, है ना। और जो भी निवेशक होते हैं जो अपना पैसा लगाते हैं शेयर मार्केट में, तो इनके हितों की रक्षा करना इसका काम है, ठीक है। और शेयर मार्केट को बढ़ावा देना, इनका विनियमन करना इसका काम है, तो ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन January 2022 में इसरो के अध्यक्ष नियुक्त किए गए? इसरो जो कि हमारे भारत की एक स्पेस से संबंधित संस्था है, ठीक है, तो इसके जो अध्यक्ष बने वो कौन बने? तो एम सोमनाथ इसके अध्यक्ष बने हैं, आपको याद रखना है, ठीक है। स्थापना कब हुई थी इसरो की? तो 15 अगस्त 1969 को इसकी स्थापना हुई थी। बेंगलोर में इसका हेडक्वार्टर है। इसके अलावा इन्होंने किसका स्थान लिया है एस सोमनाथ ने? तो के सिवान का इन्होंने स्थान लिया है, ये बात भी आपको याद रखना है। इसरो के फुल फॉर्म की बात करें तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल फॉर्म है, तो ये बात भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, त्रिपुरा पर्यटन के ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा भारतीय टीम के पूर्व कप्तान सौरव गांगुली को त्रिपुरा राज्य, जो कि नॉर्थ ईस्ट का एक राज्य है, इसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, ठीक है। त्रिपुरा की यदि हम बात करें तो इसके कुछ पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। त्रिपुरा ऐसा राज्य है जो तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। इसके अलावा यहाँ से कर्क रेखा भी होकर के गुजरती है। इसके अलावा 1972 में इसे भारत के पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। ये कुछ पॉइंट आपको याद रखना है, ज्योग्राफी से रिलेटेड है। अगला क्वेश्चन है, कॉनराड संगमा किस राज्य के दूसरी बार मुख्यमंत्री बने हैं? ठीक है, तो हाल ही में जितने भी चुनाव, तो हाल ही में जितने भी राज्यों के विधानसभा चुनाव हुए हैं, इनमें कौन मुख्यमंत्री बने हैं, ठीक है, किसकी सरकार बनी है, ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए क्योंकि यहाँ से काफ़ी ज़्यादा एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। तो जो कॉनराड संगमा है ये दूसरी बार मेघालय राज्य के मुख्यमंत्री बने हैं, आपको याद रखना है, ठीक है। मेघालय जो है पूर्वोत्तर भारत में सात बहन जो हैं, सेवन सिस्टर जिसको हम बोलते हैं, उसमें से एक राज्य है। गारो, खासी, जयंतिया की पहाड़ियों आपने सुनी होंगी, ठीक है। मेघालय में चेरापूंजी, मासिमराम, ये दो स्थान जहाँ पर विश्व की सर्वाधिक वर्षा लगभग 11,000 से 12,000 सेंटीमीटर वर्षा दर्ज की जाती है, तो यहाँ पर ही देखने को मिलते हैं, ठीक है। आपको याद रखना है मेघालय प्लेट्यू भी यहाँ पर ही स्थित है। तो ये सारी डिटेल याद रखना है कि कोनराड संगमा मेघालय के चीफ मिनिस्टर बने हैं। अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, मणिक साहा लगातार दूसरे वर्ष किस राज्य के मुख्यमंत्री बने हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा त्रिपुरा राज्य के मुख्यमंत्री बने हैं मणिक साहा। इनके बारे में आपको याद रखना है। अभी थोड़ी देर पहले मैंने त्रिपुरा के बारे में आपको डिटेल डिस्कस कराई, इसके अलावा डिस्कस किया था कि सौरभ गांगुली इस राज्य के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, एलआईसी का चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? भारतीय जीवन बीमा निगम, आप जानते ही होंगे, ठीक है, अक्सर आप अक्सर आप जब पॉलिसी लेते हैं तो एलआईसी पर ज़्यादा भरोसा करते हैं क्योंकि एक सरकारी कंपनी है ये, ठीक है। तो सिद्धार्थ तो सिद्धार्थ मोहंती जो है ये एलआईसी के चेयरमैन बने हैं, आपको याद रखना है, ए आंसर सही हो जाएगा। एलआईसी की यदि हम बात करें तो इस, इसकी स्थापना 1 सितंबर 1956 को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। भारतीय जीवन बीमा निगम एलआईसी एक भारतीय सार्वजनिक क्षेत्र की बीमा कंपनी है, आपको याद रखना है। पिछले ही साल इसका आईपीओ भी आया था, शेयर मार्केट में भी ये लिस्ट हुई थी, आपको याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ए के मोहंती को परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। क्या आंसर हो जाएगा? ए के मोहंती को परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। काफी महत्वपूर्ण है, याद रखना है। अब आपको बताना है कि जो परमाणु ऊर्जा आयोग है यह कब बना था, कब अस्तित्व में आया था, इसका आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो अजय बग्गा को वर्ल्ड बैंक या फिर विश्व बैंक के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। वर्ल्ड बैंक की यदि हम बात करें तो जुलाई 1944 को 78 वर्ष पहले इसकी स्थापना हुई थी। 189, एक सौ नवासी इसमें सदस्य देश हैं, ठीक है, और भारत भी इसका एक सदस्य है, आपको याद रखना है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो वाशिंगटन डीसी में इसका हेडक्वार्टर है। इसके अलावा जो अजय बग्गा, इसके अलावा जो अजय बग्गा हैं, इन्होंने किसका स्थान लिया? तो डेविड मालपास का इन्होंने स्थान लिया है, तो ये बात भी आपको याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। हाल ही में central bureau of investigation CBI के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रवीण सूद को सीबीआई के निदेशक के रूप में यहाँ पर नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। सीबीआई की यदि हम बात करें तो इसकी स्थापना 1963 को हुई थी और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। यदि प्रवीण सूद की बात करें तो कर्नाटक पुलिस के महानिदेशक हैं, ठीक है। और यदि हम बात करें सीबीआई की तो भारत सरकार की एक प्रमुख जांच एजेंसी है, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में ट्विटर के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा लिंडा याकारिनो। लिंडा याकारिनो को ट्विटर के सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है। ट्विटर के यदि हम संस्थापक की बात करें तो Jack Dorsey, Evan Williams, Biz Stone, Noah Glass इसके संस्थापक रहे हैं। इसकी स्थापना 2006 में हुई थी 21 मार्च, और, इस, और इसका headquarter San Francisco California USA में है, तो आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, कर्नाटक राज्य का मुख्यमंत्री किसे चुना गया है? तो कर्नाटक राज्य के मुख्यमंत्री हाल ही में यहाँ पर कांग्रेस की सरकार बनी और सिद्धरमैया को कर्नाटक के मुख्यमंत्री के रूप में चुना गया, ठीक है। कर्नाटक की बात करें तो दक्षिण भारत का एक राज्य है और यहाँ की कैपिटल बेंगलोर है। अगला क्वेश्चन है, निजी क्षेत्र के इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा पी एन वासुदेवन को इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक के प्रबंध निदेशक सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है, ठीक है। इस बैंक की यदि हम बात करें तो 2016 में माइक्रो फाइनेंस या फिर जिसे हम ऋणदाता बैंक भी बोलते हैं, के रूप में इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, मुख्यालय कहाँ है, तो चेन्नई में है, आपको याद रखना है, ठीक है। एक लघु वित्त बैंक है, आपको याद रखना है इसके बारे में। चलिए अगला क्वेश्चन है, एनएचपीसी के निदेशक के रूप में हाल ही में किसने कार्यभार संभाला है? तो इसका आंसर हो जाएगा उत्तम लाल ने एनएचपीसी के निदेशक के रूप में कार्यभार संभाला है। एनएचपीसी की यदि हम बात करें तो भारत सरकार का एक सार्वजनिक उपक्रम है या फिर सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी है। 1975 में इसकी स्थापना हुई थी। इसके अलावा मिनी रत्न कंपनी है ये, ठीक है। अब आपको कमेंट में आंसर देना कि वर्तमान में भारत में कितनी मिनी रत्न कंपनियां हैं। अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, विश्व मौसम विज्ञान संगठन की पहली महिला महासचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, सेलेस्टे साउलो को डब्ल्यूएमओ की महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया है, ठीक है। आपको याद रखना है अर्जेंटीना से इनका संबंध है और डब्ल्यूएमओ की पहली महिला महासचिव ये बनी है, तो काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है चूँकि पहली महिला बनी है, पहली बार कोई महिला महासचिव के पद पर पहुंची है, तो इस कारण से और भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हो जाता है। थोड़ा सा हम डब्ल्यूएमओ के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो इसकी स्थापना 23 मार्च 1950 को हुई थी, जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है, आपको याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन की पहली महिला प्रमुख किसे बनाया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा परमिंदर चोपड़ा को पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन की पहली महिला प्रमुख के रूप में चुना गया है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे आरबीआई का नया डिप्टी गवर्नर नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा स्वामीनाथन जानकी रमन को आरबीआई के नए डिप्टी गवर्नर के रूप में नियुक्त किया गया है। आरबीआई की बात करें तो बैंकों का बैंक या फिर हमारे भारत का एक केंद्रीय बैंक है, ठीक है, याद रखना है। इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 में हुई थी। इसके अलावा इसके संबंध में जो अधिनियम आया था वो 1934 में आया था और स्टार्टिंग में इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर था तो कोलकाता में था, बाद में इसको मुंबई शिफ्ट किया गया 1937 में। इसका नेशनलाइजेशन 1 जनवरी 1949 को किया गया था और आरबीआई के जो पहले गवर्नर थे वो ऑसबॉर्न स्मिथ थे। अब आपको कमेंट में बताना है कि आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसे यूआईडीएआई के सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? यूआईडीएआई का फुल फॉर्म की यदि हम बात करें तो unique identification authority of India जो आधार होता है उसके संबंध में ही ये एक संस्था है, तो याद रखना है इसका फुल फॉर्म। तो इसके सीईओ के रूप में अमित अग्रवाल को नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। इसको हिंदी में बोलते हैं भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, हाल ही में किसे विश्व मौसम विज्ञान संगठन के उपाध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा मृत्युंजय महापात्रा को विश्व मौसम विज्ञान संगठन के उपाध्यक्ष के रूप में चुना गया है, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे यूएनजीए के अठहत्तरवें अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? यूएनजीए का फुल फॉर्म क्या है? तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, ठीक है, जिसको हम संयुक्त राष्ट्र महासभा भी बोलते हैं, तो इसके अठहत्तरवें अध्यक्ष के रूप में डेनिस फ्रांसिस को चुना गया है। डी आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। यूएनजीए की यदि हम बात करें तो इसकी स्थापना 1945 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क अमेरिका यूएसए में है और इसके सदस्य देश कितने हैं तो 193 इसके सदस्य देश हैं, आपको याद रखना है।
अगला क्वेश्चन है, नए लेखा महानियंत्रक सीजीए के रूप में किसने कार्यभार संभाला है? तो इसका आंसर हो जाएगा एस एस दुबे ने नए लेखा महानियंत्रक सीजीए के रूप में कार्यभार संभाला है। यदि हम इसकी बात करें तो यह वित्त मंत्रालय के जो व्यय विभाग होता है उसके अधीन है, है ना। इसके अलावा यह कोई संवैधानिक संस्था नहीं है, आपको याद रखना है। भारत सरकार का एक प्रधान लेखा सलाहकार होता है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। एस एस दुबे को कार्यभार मिला है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसे सेल के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा अमरेंदु प्रकाश को सेल के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। ठीक है, भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड, ठीक है, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया जिसको, जिसका फुल फॉर्म है, इसकी स्थापना 24 January 1973 को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। महारत्न कंपनी का दर्जा इसको 2010 में मिला था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्न में से किसे भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा जनार्दन प्रसाद को भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है, या फिर इसको हम बोलते हैं जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। इसकी स्थापना की बात करें तो 1851 में इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कोलकाता में है। इसके अलावा भारत सरकार का जो खान मंत्रालय होता है, माइन जो मिनिस्ट्री होती है, इसके अधीन ये कार्यरत एक संगठन है, आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, फिक्की के महासचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ठीक है, फिक्की की यदि हम बात करें तो इसके प्रमुख के रूप में शैलेश पाठक को नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपको याद रखना है। फिक्की की यदि हम बात करें तो 1927 में इसकी स्थापना हुई थी, न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। ठीक है, यह भारत का सबसे बड़ा, सबसे पुराना और शीर्ष व्यापार संगठन है, तो ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, हाल ही में दिलीप टिर्की किस संस्था के अध्यक्ष चुने गए हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, हॉकी इंडिया के अध्यक्ष चुने गए हैं दिलीप टिर्की। हॉकी इंडिया की बात करूँ तो 20 मई 2009 को इसकी स्थापना हुई थी। अगला क्वेश्चन है, गिरीश चंद्र मुर्मू वर्तमान में किस पद पर हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा नियंत्रक और महालेखा परीक्षक। हमारे भारतीय संविधान में 148 आर्टिकल में इस बारे में बताया गया है। ठीक है, तो सीएजी जो होता है भारत के संविधान के तहत एक स्वतंत्र प्राधिकरण है, आपको याद रखना है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, डेफिनेटली किसी न किसी एग्जाम में देखने को मिलेगा। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा हंसराज गंगाराम अहीर जो हैं ये राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के वर्तमान अध्यक्ष हैं, आपको याद रखना है। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की यदि हम बात करें तो 1993 में इसकी स्थापना की गई थी और 2018 में कुछ समय पहले ही 102वां संविधान संशोधन करके जो अधिनियम लाया गया था इसके थ्रू इसको संवैधानिक दर्जा दिया गया इस आयोग को, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, इकबाल सिंह लालपुरा। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, इकबाल सिंह लालपुरा अप्रैल 2022 में किस आयोग के अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं इकबाल सिंह लालपुरा। ठीक है, आपको इनको इमेज में देख सकते हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण है।
अगला क्वेश्चन है, मनोज सोनी को किस संस्था के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया? तो मनोज सैनी को संघ लोक सेवा आयोग या फिर यूनियन पब्लिक सर्विस जो कमीशन है इसके अध्यक्ष के रूप में हाल ही में नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। तो आपको अब कमेंट बॉक्स में आंसर देना है कि जो भारत में संघ लोक सेवा आयोग है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है और इसकी स्थापना कब हुई थी। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में मद्रास उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एस वी गंगापुरवाला को मद्रास उच्च न्यायालय का या फिर मद्रास हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश या फिर चीफ जस्टिस नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए चलिए अगला क्वेश्चन है, प्रेस सूचना ब्यूरो के नए प्रधान महानिदेशक कौन बने हैं? तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, मनीष देसाई हाल ही में प्रेस सूचना ब्यूरो के नए महानिदेशक बने हैं। इन्होंने राजेश मल्होत्रा का स्थान लिया है। हाल ही में यह इकतीस अगस्त को ही रिटायर हुए हैं, तो ये आपको थोड़ा सा डिटेल याद रखनी है। इसके अलावा प्रेस सूचना ब्यूरो की यदि हम बात करें तो इसकी स्थापना जून 1919 में हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वो नई दिल्ली में है। 1946 में संगठन का नाम बदल करके प्रेस सूचना ब्यूरो कर दिया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन है, नेफ्यू रियो ने किस राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है? तो इसका आंसर हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा नागालैंड। नागालैंड राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में नेफ्यू रियो ने शपथ ली है, आपको याद रखना है, ठीक है। नॉर्थ ईस्ट का एक राज्य है और नेफ्यू रियो ने पांचवी बार शपथ ली है सीएम के रूप में, तो ये बात भी आपको याद रखनी है। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। पीटीसी इंडिया के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा राजीव के मिश्रा को पीटीसी इंडिया के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। पीटीसी इंडिया की यदि हम बात करें तो 1999 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वो नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, नैस्कॉम के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो नैस्कॉम के अध्यक्ष के रूप में राजेश नाम्बियार को नियुक्त किया गया है। इन्होंने अनंत महेश्वरी का स्थान लिया है, तो ये बात भी आपको याद रखना है। हालांकि ये क्वेश्चन हमने स्टार्टिंग में भी डिस्कस कर लिया था, ये रिपीट हो गया है क्वेश्चन, तो इंपॉर्टेंट है, आप नोट डाउन कर लीजिए। नैस्कॉम की स्थापना कब हुई थी? तो 1988 में इसकी स्थापना हुई थी, तो ये कुछ अन्य डिटेल भी आपको याद रखनी है। चलिए अगला क्वेश्चन है, कलकत्ता उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा न्यायमूर्ति टी एस शिवगणनम। इनको कलकत्ता उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश या फिर चीफ जस्टिस नियुक्त किया गया है। आप इनको, इनको इमेज में देख सकते हैं। कलकत्ता हाई कोर्ट की बात करें तो हमारे देश के सबसे पुराने हाई कोर्ट में से एक है। इसकी स्थापना 1862 में हुई थी अंग्रेजों के काल में। इसका हेडक्वार्टर कोलकाता में है। इसके अलावा कुछ अन्य अधिकार क्षेत्र भी आते हैं, जैसे कि पूरा पश्चिम बंगाल राज्य का अधिकार क्षेत्र है। इसके अलावा अंडमान निकोबार जो हमारा द्वीप समूह है, इसका भी अधि-, इसका भी अधिकार क्षेत्र कोलकाता हाई कोर्ट के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में शपथ ग्रहण की है? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रवीण कुमार श्रीवास्तव ने हाल ही में केंद्रीय सतर्कता आयोग या फिर जिसको हम सेंट्रल विजिलेंस कमीशन बोलते हैं, आयुक्त के रूप में शपथ ग्रहण की है, ठीक है। पर यदि हम बात करें केंद्रीय सतर्कता आयोग की, तो इसकी स्थापना में हुई थी। श्री के संथानम समिति की सिफारिशों पर आपको याद रखना है। इसका कार्य क्या है? तो सतर्कता के मामलों में केंद्र सरकार को सलाह देना और उसका मार्गदर्शन करना। नियुक्ति कौन करता है इनकी? केंद्रीय सतर्कता आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति इनकी नियुक्ति करता है। कार्यकाल की बात करें तो चार वर्ष और पैंसठ वर्ष जो भी पहले हो जाए तो ये इसका कार्यकाल होता है, आपको याद रखना है, ठीक है, काफी महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे हाल ही में टीसीएस के एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा के कृतिवासन को हाल ही में टीसीएस के एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है। टीसीएस की हम बात करें तो टाटा समूह की ये कंपनी है, सॉफ्टवेयर का काम करती है, आप जानती ही होंगे, सबसे बड़ी कंपनी है एक प्रकार से देखा जाए तो सॉफ्टवेयर क्षेत्र में। स्थापना 1968 में हुई थी, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है, सॉफ्टवेयर सर्विसेज प्रदान करती है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, national investment and infrastructure fund NIIFL के सीईओ और एमडी किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा राजीव धर को NIIFL का सीईओ और एमडी नियुक्त किया गया है। ठीक है, इसकी हम बात करें तो 2015 में इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर कहाँ है? तो मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है, आपको याद रखना है। यदि हम बात करें इस संस्था की तो भारत सरकार द्वारा संचालित है, एक अंतर्राष्ट्रीय और भारतीय निवेशकों के लिए एक मंच है, ठीक है, निवेश करने के लिए एक संस्था है या फिर मंच है, आपको याद रखना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग सीसीआई जिसको हम बोलते हैं, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष हाल ही में या फिर चेयरमैन किसको नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा रवनीत कौर को अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। यदि हम बात करें सीसीआई की तो इसकी स्थापना 14 अक्टूबर 2003 को हुई थी, याद रखना है। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, data security council of India के अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा प्रमोद वशीन को data security council of India का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। इस संस्था की बात करें तो 2008 में इसकी स्थापना हुई थी, मुख्यालय नोएडा यूपी में है। ठीक है, ये जो संस्था है यह नैसकॉम के द्वारा स्थापित किया गया था, आपको याद रखना है। यदि इस संस्था की हम बात करें तो डेटा संरक्षण के संबंध में ये कार्य करती है, आपको याद रखना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, बंगाल के चुनाव आयुक्त के रूप में निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा राजीव सिन्हा को बंगाल के चुनाव आयुक्त या फिर इलेक्शन कमिश्नर के रूप में चुना गया है। ठीक है, अब आपको बताना है कि बंगाल की वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है। यदि हम राज्यपाल गवर्नर की बात करें तो सी वी आनंद बोस यहाँ के राज्यपाल हैं। ठीक है, आपको बताना है कि यहाँ की मुख्यमंत्री कौन है, अक्सर चर्चा में रहती हैं। नूतन रुंगटा को यूएसए ईस्ट कोस्ट के निदेशक के रूप में संस्थान द्वारा नियुक्त किया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा भारतीय आर्थिक व्यापार संगठन या फिर इंडियन इकोनॉमिक ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो है इसके निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है नूतन रुंगटा को। चलिए अगला क्वेश्चन है, tennis federation of India TTFI की पहली महिला अध्यक्ष कौन चुनी गई हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा मेघना अहलावत। सी आंसर सही हो जाएगा। मेघना अहलावत को table tennis federation of India TTFI का नया प्रेसिडेंट नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। ये पहली महिला प्रेसिडेंट है तो इसलिए और इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा रूपोक देवराय को भी उपाध्यक्ष के रूप में चुना गया है, तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, यूएन में भारत की पहली महिला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? तो रुचिका कंबोज, सी आंसर सही हो जाएगा। रुचिका कंबोज को यूएन में भारत की पहली महिला राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है और इन्होंने टी एस तिरुमूर्ति का स्थान लिया है, ये बात भी आपको याद रखना है। जो रुचिका कंबोज है 1987 बैच की एक भारतीय विदेश सेवा या, या फिर आईएफएस अधिकारी हैं और भूटान में भारत की राजदूत के रूप में भी कार्य कर चुकी हैं और दक्षिण अफ्रीका में भी भारत की उच्चायुक्त के रूप में अपनी सेवाएं दे चुकी हैं, तो इनका एक्सपीरियंस भी काफ़ी अच्छा है, तो आपको याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, सीबीएसई के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा निधि छब्बर को सीबीएसई के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है, आपको याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसके अलावा सीबीएसई के बारे में यदि हम बात करें तो केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड या फिर central board of secondary education इसका फुल फॉर्म है। भारत की स्कूली शिक्षा का एक प्रमुख बोर्ड है और उसकी स्थापना उन्नीस सौ उनतीस में हुई थी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, वैज्ञानिक व औद्योगिक अनुसंधान परिषद सीएसआईआर की पहली महिला महानिदेशक कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी, बी आंसर सही हो जाएगा। तो इनको वैज्ञानिक और अनु, वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद का की पहली महिला महानिदेशक के रूप में चुना गया है। देखिए जो सी एस I R S का शॉर्ट, इसको शॉर्ट में क्या बोलते हैं, सी एस I R, तो देश भर में 38 अनुसंधान संस्थानों का एक संघ है। Council of scientific and industrial research इसका फुल फॉर्म है। 1942 में इसकी स्थापना हुई थी। तो ये कुछ अन्य डिटेल भी आपको याद रखनी है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो आधव अर्जुन को हाल ही में बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। यदि हम बात करें बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया की तो इसकी स्थापना 1950 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर दिल्ली में है। ठीक है, जो आधव अर्जुन है इन्होंने पूर्व अध्यक्ष गोविंद राज का स्थान लिया है, आपको याद रखना है। इसके अलावा जो बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया है ये भारत में बास्केटबॉल का एक, एक शासी और नियंत्रण निकाय है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में F A O the food and agriculture organisation का एक बार पुनः महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, क्यू डोंग्यू को एफ ए ओ का एक बार पुनः महानिदेशक नियुक्त किया गया है। ठीक है, the food and agriculture organisation इसका हेड, इसका फुल फॉर्म है। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1945 में इसकी स्थापना हुई थी। रोम इटली में इसका हेडक्वार्टर है। तो ये कुछ अन्य डिटेल भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी है? फर्स्ट वुमेन प्राइम मिनिस्टर, तो इसका आंसर हो जाएगा जियोर्जिया मेलोनी। ये इटली की पहली महिला मुख्य, ये इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है, तो काफ़ी महत्वपूर्ण है, आपको याद रखना है। यदि विश्व स्तर पर यदि आप पहली पीएम की बात करेंगे तो सिरीमावो भंडारनायके, जो कि श्रीलंका की पहली महिला प्रधानमंत्री रही हैं किसी भी देश की, तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। इसके अलावा भारत की पहली और एकमात्र महिला प्राइम मिनिस्टर की हम बात करें तो इंदिरा गांधी भारत की एकमात्र प्राइम मिनिस्टर रही हैं अभी तक की। कुछ अन्य देशों की भी राष्ट्रपति चुनी गई हैं, उनको भी हम देख लेते हैं। जैसे कि होंडुरस की पहली महिला राष्ट्रपति चुनी गई हैं, तो इनका नाम क्या है? सियोमारा कास्त्रो, ठीक है, ये होंडुरस की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है, आपको याद रखना है। फ्रीडम एंड रिफाउंडेशन पार्टी की सदस्य हैं ये और पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में इनको चुना गया है। इसके अलावा हंगरी की भी पहली महिला राष्ट्रपति चुनी गई हैं कैटलिन नोवाक, ये भी पहली महिला राष्ट्रपति चुनी गई हैं हंगरी की 44 वर्ष की उम्र में। हंगरी की सबसे कम उम्र की भी ये राष्ट्रपति बनी है, तो ये बात भी आपको याद रखना है। तो दोस्तों ये हमने 80 प्लस महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस किया है, लगभग 88 क्वेश्चन को हमने यहाँ पर डिस्कस किया है, जो कि आपकी किसी भी अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। पिछले 10 महीने का पूरा ये करंट अफेयर नियुक्तियों का आ, ये वीडियो था, काफ़ी महत्वपूर्ण है, आपको ध्यान से एक एक चीज़ नोट डाउन करनी है, ठीक है। यदि आपको इस टॉपिक की पीडीएफ चाहिए है तो आप हमारी Crazy Gktrick के एप्लीकेशन से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, इसके अलावा अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। मिलेंगे अगले बेहतर लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।